Assalamualaikum, this is Aisha Lakhwani. I'm a board certified clinical dietitian. Today we're going to talk about blood pressure जो cholesterol की वजह से बढ़ता है और cholesterol क्यों बढ़ता है, इसके रिलेटेड कुछ मिथ्स हैं। I want to clear that. बहुत ज़्यादा गलत इंफॉर्मेशन लोगों के पास है और वो बहुत सारी चीज़ें खाने छोड़ देते हैं because के कहीं cholesterol ना बढ़ जाए। सो cholesterol के मेन बढ़ने की वजह यह है कि आपके जो फूड में जो फैट होता है वो नहीं है, जो आपका फैट होता है जो आपके खाने में होता है वो उसकी वजह से आपका cholesterol नहीं बढ़ता, बल्कि उसकी मेन वजह बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स खाना, शुगर खाना और ट्रांस फैट खाना। ट्रांस फैट वो जो कि आप बेशक बहुत हेल्दी खाना बना रहे हैं, लेकिन अगर आप वेजिटेबल ऑयल में बना रहे हैं उससे एक प्रोडक्ट रिलीज होता है और उसको डाइजेस्ट करने के लिए हमारी बॉडी में वो एंजाइम्स नहीं होते, तो वो as a fat store होते हैं, बुरा फैट स्टोर होते हैं और ये फिर बाद में जाके प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। तो ट्रांस फैट सारा आपको वेजिटेबल ऑयल से मिलता है, तो you need to stop that. Sugar हमारी बॉडी सिर्फ पूरे दिन में 1 टेबल स्पून बर्दाश्त कर सकती है। अब आप लोग खुद देख लें कि आप अपनी बॉडी के साथ कर क्या रहे हैं। इतनी ज्यादा शुगर खाएंगे तो प्रॉब्लम्स तो होंगी और बेजा कार्बोहाइड्रेट्स। बहुत दफा ये लोग पूछते हैं कि, और उनको ये भी बोला जाता है डॉक्टरों की तरफ से, I don't know, डॉक्टरों को शायद बायोकेमिस्ट्री का और न्यूट्रिशन के बारे में नॉलेज नहीं है, तो वो बहुत ज़्यादा मिसलीड करते हैं पेशेंट को कि अंडे की जर्दी ना खाइए, अंडे की जर्दी से आपका cholesterol और दिल की बीमारियां बढ़ेंगी। अनफॉर्चुनेटली ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके अंडे की जर्दी में जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपके Heart Health के लिए बहुत ज़रूरी हैं और अंडे की जर्दी से आपका cholesterol नहीं बढ़ता, ना ही आपका घी खाने से cholesterol बढ़ता है। घी में एक बहुत अच्छे फैट्स होते हैं जिसकी आपको ज़रूरत है। हमारी बॉडी खुद cholesterol बनाती है, हमारे मसल्स, हमारी बॉडी के लिए, हमारी बॉडी के, हमारे ब्रेन के लिए हमें गुड फैट की ज़रूरत है, जो कि आप अंडे की जर्दी से, एवोकाडो से, देसी घी से, एंड ये भी अक्सर लोगों को मना कर देते हैं डॉक्टर और लोग कि रेड मीट ना खाइए, ये बीफ ना खाइए, रेड मीट ना खाइए, इससे आपको cholesterol हो जाएगा। अनफॉर्चुनेटली ऐसा कुछ भी नहीं है, ये गुड फैट है और ये आपकी बॉडी के लिए अच्छा है। ट्रांस फैट जो कि वेजिटेबल ऑयल में है वो बुरा है। अब आप योक छोड़ के डोनट्स खा लेते हैं, पास्ता खा लेते हैं, पेस्ट्रियां खा लेते हैं, बेकरी के आइटम खा लेते हैं और कहते हैं कि नहीं ये इससे कुछ नहीं होगा। एक्चुअली कल्प्रिट वो सारे कार्बोहाइड्रेट्स हैं। एग योक बेचारा कोई प्रॉब्लम नहीं करता। थोड़ा सा अपने आप को एजुकेट करने की आप कोशिश करिए। जब ये सारा कुछ हो जाता है, जब बहुत ज्यादा एक्सेस कार्बोहाइड्रेट्स आपकी बॉडी में बढ़ जाते हैं और ये होता है, तो ये आपकी बॉडी में एक इन्फ्लेमेशन पैदा करता है। इस इन्फ्लेमेशन की वजह से एक प्रोडक्ट रिलीज होता है AGE।
ये आपके फिर क्या करता है, ये प्रॉब्लम सारा क्रिएट करता है। और जो भी एक्सेस कार्बोहाइड्रेट्स और एक्सेस शुगर होती है, जो excess sugar as a fat store हो जाती है, बैड फैट स्टोर हो जाती है, और एक्सेस शुगर आपके एक्सेस कार्बोहाइड्रेट जो आपके मसल्स बने हुए हैं, ब्लड वेसल्स बने हुए हैं, वो प्रोटीन से बने हुए हैं और कोलेजन से बने हैं, वो उसके साथ मिलके प्लाक बना देता है और आपकी आर्टरीज को ब्लॉक कर देता है। इस वजह से आपकी ये आर्टरीज ब्लॉक होती हैं, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ता है और आपकी ये डाइट की खराबी की वजह से कोलेस्ट्रॉल आपको बढ़ता है। तो बेहतर ये होगा कि आप अपनी बॉडी में अच्छा फैट डालिए और ये बगैर ज़रूरी लवाज़मात जो होते हैं इनको अपने आप को परहेज करिए, इनसे कम शुगर इस्तेमाल करिए, क्योंकि 1 टेबलस्पून से ज़्यादा आपकी बॉडी नहीं करती। चीट मील महीने में एक दफ़ा इंसान ले लेता है, फिर आप खा सकते हैं। और वेजिटेबल ऑयल फ़ौरन बंद कर दीजिए। I hope मेरी वीडियो आपके किसी काम आए और अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप ज़रूर, और कोई सवाल हो तो ज़रूर आप मुझसे पूछ सकते हैं। खुदा हाफ़िज़।